हेलो एवरीवन, मैं आज कुछ अलग टाइप के क्वेश्चंस ले रही हूँ, जहाँ पर कि इन इन टाइप के क्वेश्चंस को जो competitive exams में आते हैं कैसे सॉल्व किया जा सकता है उनके बारे में कुछ बता रही हूँ। तो एक क्वेश्चन मैंने लिया है, if 72 into ninety six is equals to sixty nine twenty seven, then next number दिया है 58 into eighty seven is equals to seventy eight eighty five। तो हमें फाइंड आउट करना है 79 इंटू एटी सिक्स का प्रोडक्ट क्या होगा। तो जब ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप जल्दीबाजी में ऐसा ना करें कि ये प्रोडक्ट दे रखा है सीधे हम इसका मल्टीप्लाई निकालने लग जाएँ। सबसे पहले हमें देखना होता है जो गिवन होता है उसी से ही हमें इसके आंसर्स मिल जाते हैं। और बिलीव मी ये क्वेश्चंस बहुत ईजी होते हैं, बस इसको थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, राइट। तो फर्स्ट नंबर हम चेक करें जो गिवन था, देखिए seventy two into ninety six। फिर आगे आप इसका प्रोडक्ट देखिए कैसे लिखा है सिक्सटी नाइन ट्वेंटी सेवन। ऐसे क्वेश्चन को आप दो तीन बार एक बार रीड जरूर करें कि क्या दिया हुआ है। 72 देखा, इधर देखिए 72 लिखा है बट उल्टा लिखा है 27। फिर नज़र जाती है 96 के अपोजिट 69 पर। बस यहीं से आपने पिक कर लेना है। फिर इसको कंफर्म करने के लिए नेक्स्ट वाला जो नंबर दिया ना उनको भी चेक करिए। 58 इंटू एटी सेवन है, जैसे मैंने बोला ना दो तीन बार हम पढ़ते हैं तो कुछ चीज़ें एकदम से हम कैच कर लेते हैं। 58 दिख रहा है 85, 87 दिख रहा है 78, राइट। मीन्स क्या है कि फर्स्ट नंबर जो लिखा हुआ है, दोनों में यही यही रूल फॉलो हो रहा है ना कि जो फर्स्ट नंबर लिखा है वो बाद में लिख दिया उल्टा करके, और 87 जो जो बाद में लिखा है उसको पहले लिख दिया हुआ है। तो इसके लिए क्या हो जाएगा 79 इंटू एटी, एटी सिक्स के लिए इसमें प्रोडक्ट नहीं निकालना, टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। जो 86 है जो बाद में लिखा है ना वो पहले आ जाएगा। वो पहले कैसे लिखा जाएगा 68, जो 79 है वो 97। तो इसका कोई रियल कैलकुलेशन से कोई मतलब नहीं होता है, सिर्फ ये देखना होता है कि रूल कौन सा लग रहा है, राइट। अब ये देखिए मैंने एक सेकंड क्वेश्चन और लिया है कि जो एक सीरीज़ दे रखी है 22, 21, 23, then 22, then 24, 23। अब नंबर्स को जैसे मैंने बोला ना कि आपको दो तीन बार एक बार चेक कर लेना चाहिए क्या लिखा हुआ है। तो नंबर्स देख रखे हैं कि 22 के बाद 21, फिर 21 के बाद 23। नंबर्स बहुत बड़े या छोटे नहीं है, एक ही सीरीज सी आ रही है। 22 के बाद 21 हो गया, 21 के बाद 23, फिर 22 हो गया, देन 24। तो ध्यान से देखिए कि पहले क्या हुआ, डिक्रीज हुआ नंबर, लेस हुआ 22 में से आ, के बाद 21 हो गया, यानी कि यहाँ से यहाँ फर्स्ट से सेकंड जाने में माइनस वन हो गया। देन 21 के बाद 23 हो गया, यानी कि ये यहाँ पर हो गया प्लस टू।
ट्वेंटी वन में प्लस टू करेंगे ट्वेंटी थ्री आ गया। आगे चेक करिए, कंपलसरी नहीं है कि जो आपने स्टार्टिंग करा है वो आगे भी वही चीज़ जाती जाए, तो इसलिए हमें दो तीन नंबर्स जो हैं, ज़्यादा नंबर्स वैसे सीरीज़ में दिए नहीं जाते हैं, तो हमें ऑलमोस्ट सभी चेक कर लेने चाहिए, क्योंकि ज़्यादा नंबर्स हैं भी नहीं यहाँ। हाँ, देखिए one two three four five six numbers हैं, तो हम इजीली चेक कर सकते हैं। स्टार्टिंग को ही देख के आप डायरेक्ट आंसर ना लिखें, राइट। अब देखा हमने कि फर्स्ट में से हमने वन माइनस किया तो लेस हो गया, ठीक है ना। फिर सेकंड वाले में हमने टू ऐड कर दिया। आगे देखिए ट्वेंटी थ्री में से फिर हमने ट्वेंटी टू आ रहा है, it means one less लिखा हुआ है, तभी ट्वेंटी टू आ रहा है। ट्वेंटी टू के बाद में दो नंबर का गैप है, यानी कि प्लस टू कर रहे हैं, तभी वो ट्वेंटी फोर आएगा। ट्वेंटी टू में प्लस टू करोगे तभी ट्वेंटी फोर आएगा। ट्वेंटी फोर के बाद में ट्वेंटी फोर में जब ट्वेंटी थ्री कैसे आएगा, माइनस वन करना पड़ेगा। यानी कि सीरीज क्या चल रही है, पहले माइनस वन करा, फिर प्लस टू, फिर माइनस वन, फिर प्लस टू, then फिर minus one. It means twenty three के बाद क्या होगा, प्लस टू करना चाहिए हमें। तो next number must be twenty five. तो देखा बहुत ही ईजी है ये क्वेश्चन। अब एक और क्वेश्चन मैंने लिखा है, सीरीज देखिए thirty six, thirty four, thirty, twenty eight, twenty four. Series जो जा रही है डिक्रीजिंग ऑर्डर में जा रही है, यानी कि कम होते जा रहे हैं नंबर्स। नंबर कम कैसे हो रहे हैं वो वो चेक करने के लिए हमें सब्ट्रैक्ट करने के देखना पड़ेगा, है ना। जब डिक्रीजिंग ऑर्डर में जा रही है तो माइनस करके चेक करना पड़ेगा। थर्टी सिक्स के बाद थर्टी फोर हुआ, यानी कि माइनस टू हुआ। थर्टी सिक्स में माइनस टू करेंगे तभी थर्टी फोर आएगा। Then thirty four के बाद में नंबर्स का जो गैप आ रहा है वो फोर का आ रहा है, है ना, माइनस फोर हो गया। फिर क्या हुआ, थर्टी में से जब हम ट्वेंटी एट तक जाएंगे तो माइनस टू करना पड़ेगा। आप ऐसे भी कर सकते हैं, थर्टी सिक्स में से थर्टी फोर माइनस किया टू आ गया, थर्टी फोर में से थर्टी माइनस किया फोर आ गया। या जैसे मैं बता रही हूँ कि थर्टी सिक्स में से माइनस टू करें तभी थर्टी फोर आ रहा है, थर्टी फोर में से फोर माइनस करें तो थर्टी आ रहा है। तो कैसे भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। या तो आप माइनस कर करके चेक करें यहाँ डायरेक्टली, अदरवाइज इस तरीके से भी कर सकते हैं, जैसा आपको ईजी लगे। Then आप देखिए इसके बाद ट्वेंटी एट आया, ट्वेंटी एट के बाद ट्वेंटी फोर आ रहा है, यानी कि कितने का लेस हुआ नंबर, फोर का। तो यहाँ एक सीरीज़ फिर से आ गई, पहले हमने माइनस टू किया, यानी कि टू को सब्ट्रैक्ट किया, then four को, then फिर टू को, फिर फोर को। तो इसका मतलब जो नेक्स्ट आएगा वो हमें नंबर में से माइनस टू करना पड़ेगा। तो ट्वेंटी फोर में से टू माइनस करेंगे तो next number will be twenty two, तो answer will be twenty two. इस तरीके से आपको चेक करना है। जैसे मैंने कहा कि आपको एक ही दो नंबर में नहीं चेक करने, सब में चेक करते जाइए, ठीक है।
अब एक क्वेश्चन मैंने और लिया है कि नंबर्स देखिए आप इलेवन वन सेवेंटी ब्रैकेट के अंदर है then sixteen then eleven bracket के अंदर two hundred and three and then nineteen तो जो हमें बताना है सेवनटीन तो बीच में नंबर क्या आएगा देन एटीन तो यहाँ अगर मैं चेक करूँ तो पहले देखिए यहाँ इलेवन है, ठीक है, यहाँ इलेवन है। तो अगर ये इलेवन की सीरीज़ जा रही होती स्टार्टिंग में इलेवन होता तो यहाँ भी इलेवन होना चाहिए था बट इलेवन तो नहीं है। It means eleven का तो नहीं रोल होगा। ना, अगर हम इधर देखें, ये सिक्सटीन है, बाद वाला नंबर, इसके बाद जो है यहाँ नाइनटीन है। नाइनटीन के बाद यहाँ एटीन आ गया। उसके आगे कोई सीरीज़ का नंबर हमें नहीं पता है। फिर आप चेक कर सकते हैं, भैया ये तो सिक्सटीन में से हमने थ्री माइनस किया, फिर हम ऐसा सोच सकते हैं कि चलो नाइनटीन आ गया, फिर हमने एक प्लस थ्री करा पहले, नाइनटीन हो गया, देन माइनस वन किया तो एटीन हो गया। लेकिन आई का नंबर नहीं है वो रीचेक करने के लिए। फिर आपने देखा मीन्स क्रॉस चेक करने के लिए, देन वन सेवेंटी है, टू हंड्रेड एंड थ्री है, आगे क्या आएगा, क्योंकि नंबर्स बहुत लिमिटेड, दो ही नंबर्स आपको दे रखे हैं और थर्ड वाला आपको फाइंड आउट करना है। तो और ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है, तो मैंने क्या करा कि आप ऐसे कर सकते हैं ना, इसकी मल्टीप्लाई करके भी चेक करें। अब जैसे मैंने बोला इलेवन को चेक करा, इलेवन नहीं आ रहा है तो ये चीज़ नहीं फुलफिल हो रही है, साथ वाली ये वाली चीज़ में भी फुलफिल नहीं हो रही है। अभी देखा ये वन सेवेंटी कैसे आएगा, है ना, तो मैं इसकी मल्टीप्लाई करके चेक करती हूँ, इलेवन और सिक्सटीन की मल्टीप्लाई समवेयर बड़ा नंबर थ्री डिजिट्स तो आएंगे, तो लिखा मैंने वन सेवेंटी सिक्स, ये वन सेवेंटी आ रहा है। फिर मैंने इसको चेक किया, इसकी इसमें मैंने मल्टीप्लाई किया तो आ रहा है टू हंड्रेड एंड नाइन, ठीक है। तो अब मैं इसी चीज़ को लगाऊं अगर कि इस रूल को लगाऊं कि अगर मैंने मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास नंबर का डिफरेंस आ रहा है सिक्स, मतलब जो लिखा मैंने वन सेवेंटी सिक्स, लेकिन वन सेवेंटी सिक्स ना लिख के यहाँ पर माइनस सिक्स किया हुआ है, वन सेवेंटी सिक्स नहीं लिख के वन सेवेंटी लिखा है, यानी सीधे सीधे सिक्स माइनस कर दिया था। यहाँ देखिए ये चीज़ इसको फुलफिल कर रहा है कि नहीं, मैंने मल्टीप्लाई करके टू हंड्रेड एंड नाइन लिखा, बट आंसर में जो ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है वो टू हंड्रेड एंड थ्री है, यानी कि ये भी माइनस सिक्स है। तो बस इस चीज़ को हमने पिक करा, क्योंकि बाकी रूल कोई फुलफिल यहाँ फॉलो नहीं कर पा रहे थे। तो आप क्या करेंगे, सेवनटीन और एटीन की मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, सॉरी सेवनटीन एंड एटीन, हाँ सेवनटीन एंड एटीन की ये आ रही है थ्री हंड्रेड एंड सिक्स, इन दोनों की मल्टीप्लाई करके, और सिक्स का गैप है यहाँ, इसमें भी आपने माइनस सिक्स किया हुआ था, यहाँ भी आपने माइनस सिक्स किया था, तो हम यहाँ भी माइनस सिक्स करेंगे, तो इसका जो आंसर हो जाएगा, जो सीरीज़ बनी हुई है तो वो हो जाएगा थ्री हंड्रेड। मीन्स ये जो ब्रैकेट में जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह आएगा थ्री हंड्रेड। तो इसमें ना कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है। आपको जैसे ही आप नंबर्स को देखना स्टार्ट करते हैं तो हर तरीके से आपको सोचना है यहाँ पर, राइट। स्टार्टिंग आपने किया कि ये नंबर्स जो मैंने प्रीवियस भी क्वेश्चंस बताए, तो एक बार ये नंबर्स को प्रॉपर दो तीन बार आप चेक कर लीजिए। अब एक क्वेश्चन मैंने और लिया कि six five twenty four twenty five one forty four, तो नेक्स्ट नंबर क्या होगा, इसको चेक करिए। नंबर्स अगर हम चेक करें, सिक्स है, देन फाइव है, फिर twenty four, then twenty five, then one forty four. ना तो ये ऐसा नहीं हो रहा कि ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहे हैं, क्योंकि ये नंबर पहले ही डिक्रीज हो गया हुआ है, सिक्स के बाद फाइव हो गया, इंक्रीजिंग में नहीं है, डिक्रीजिंग में नहीं है। आप ये भी नहीं कह सकते ये सारे के सारे नंबर्स जो हैं किसी का स्क्वायर है, है ना, स्क्वायर भी नहीं है, या सारे इवन हैं वो भी नहीं है, ऑड हैं तो वो भी नहीं है। तो ये चीज़ें एक एक सेकेंड्स में हमें सोच लेनी होती है, even less than one second आपको सोचना होता है कि नंबर्स की जो सीरीज़ जो दे रखी है ना, क्या चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपने क्या करना होता है ना, माइनस करके देख चेक करें या प्लस करके चेक किया। मैं माइनस करके चेक करूँ, सिक्स में से फाइव गया, वन आता है, फिर फाइव माइनस ट्वेंटी फोर किया, डिफरेंस अलग आएगा, ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव किया तो यहाँ तो लेस हो रहा था, यहाँ इंक्रीज़ हो रहा है। अब एक काम और कर सकते हैं आप, अब जब इस टाइप के क्वेश्चंस में यहाँ दिखा कि नहीं हो रहा तो आप इन दोनों को देखिए, इस टाइप से चेक करिए, क्योंकि इसमें एक सीक्वेंस दिख रही है twenty four and one forty four, यहाँ पर एक सीक्वेंस दिख रही है, तो इसी सीक्वेंस में आगे ये नंबर जाएगा। नंबर देख के ना कुछ चीज़ समझ आती है कि ये फाइव ट्वेंटी फाइव, यहाँ सिक्स ट्वेंटी फोर। तो अब मैंने चेक किया सिक्स और ट्वेंटी फोर में क्या रिलेशन है, हम टेबल रीड कर सकते हैं। सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर फोर जा चेक किया तो वन फोर्टी फोर नहीं हो रहा, हमने क्या देखा इसको सिक्स जा, ट्वेंटी फोर सिक्स जा वन फोर्टी फोर हो रहा है। फिर आपने ये वाला नंबर चेक किया, फाइव के अगर आपने मल्टीप्लाई किया फाइव से तो फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव हो रहा है। तो फिर आप ट्वेंटी फाइव फाइव से ना लें, क्योंकि यहाँ पर जैसे फोर जा रहा था, फोर के बाद सिक्स लिया, यानी कि इन दोनों नंबर्स में टू का गैप था, तो यहाँ भी आप टू का ही गैप लो फिर ना, ये सेवन लो, फाइव के बाद सेवन, तो ट्वेंटी फाइव सेवन जा पुट करें आप, मल्टीप्लाई करेंगे that will be one hundred and seventy five, ये नंबर हो जाएगा, राइट। तो इसका आंसर हो जाएगा one hundred and seventy five. तो ये नंबर्स आपको चेक कैसे करने हैं, आ, जैसे मैंने बोला कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता, सारे नंबर्स को एक बार ही आप एक बार नहीं दो तीन बार चेक करिए, फिर उनमें आप मल्टीप्लाई भी करके चेक कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन भी हो जाता है, एडिशन भी हो जाता है, जैसे मैंने डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस बताए आपको, है ना। कई बार आप जब करते हैं ना ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस तो एकदम से समझ में क्विकली आ जाता है कि इसमें करना क्या था। लाइक ये वाला क्वेश्चन था, प्लस माइनस करके नहीं आ रहा, ना ही स्क्वायर्स आ रहे हैं, और किसी सेम ऑर्डर में नहीं जा रहे तो हमने फ़र्स्ट और थर्ड को लिया, देन थर्ड एंड फिफ्थ को लिया, यहाँ second fourth then six number को फाइंड आउट किया, राइट। तो आई होप ये क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे और इससे रिलेटेड या इनके अलावा किसी क्वेश्चन से रिलेटेड आपके पास कोई भी क्वेरी है तो ज़रूर पूछेगा, मुझे अच्छा लगेगा। इन क्वेश्चंस के लिए भी मुझे पास एक रिक्वेस्ट आई थी, तो आई थॉट कि ये मुझे बनाना चाहिए series, so I will continue अगर आपको पसंद आता है और आपको अच्छी लगती है वीडियो ऐसी वाली तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और वीडियो देखने के लिए थैंक यू।